Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर फोर है। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि यीसियोल और बेको के बीच में एक्सीडेंटल किस हो जाती है और अब सीधे अगले दिन का सीन दिखाया जाता है। बेको यीसियोल के घर के बाहर पहुंच गया था और वो उनके बीच में हुई एक्सीडेंटल किस को सोच करके मुस्कुरा रहा था, मगर तभी यीसियोल के डैड बाहर आ जाते हैं और बेको को डांटने लगते हैं कि तेरी वजह से मेरी लड़की बिगड़ गई है, कल रात कितनी देरी से आई। वो उसे सजा के तौर पे कहीं ले जाने लगते हैं, मगर बाद में पता चलता है कि ये तो यीसियोल और उसकी फैमिली का प्लान है, क्योंकि यीसियोल के डैड बेको को मोटिवेट करने के लिए ही लेकर के गए थे। इधर बेको जब ग्राउंड में पहुंच गया था तब उसे यहाँ पे कुछ लोगों से सुनने को मिलता है कि उनका कोच जीवन इनके क्लब के प्रेसिडेंट का बेटा है। वो भी एक काफी अच्छा प्लेयर हुआ करता था, मगर उसे भी एक ऐसी इंजरी हुई थी जिसकी वजह से उसने बेसबॉल से गिव अप कर दिया था। अब जब बेको को ये पता चल जाता है तो वो सीधे जीवन के पास जाता है और उससे बोलता है कि तुम्हारी इंजरी की वजह से तुमने बेसबॉल छोड़ा, तो तुम क्या चाहते हो कि हम सब भी बेसबॉल छोड़ दें। वो जीवन से बोलता है कि मैं मिरेकल पे बिलीव रखता हूँ और मैं तुमसे शर्त लगाता हूँ कि मैं बेसबॉल नहीं छोड़ूंगा। अब बेको के जाने के बाद यीसियोल भी पहुंच जाती है जीवन के पास कि अपना डिसीजन बदलो और टीम में सबको वापस लो। वो तो जीवन को सुना के चली गई थी क्योंकि वो जीवन को गलत समझ रही थी, मगर बाद में जीवन सारे ही प्लेयर्स को उनका चार्ट देता है जिसमें सबकी कमियां और रीजन लिखे हुए थे कि वो बेसबॉल में क्यों अच्छे नहीं हैं और उन्हें क्या करना चाहिए, जिससे ये सभी प्लेयर्स को समझ में आ जाता है कि वो बेसबॉल के लिए क्यों नहीं बने हैं। और यीसियोल को भी पता चल जाता है कि जीवन वो तो सबकी भलाई के लिए ये सब कुछ कर रहा था और इसके बाद वो कोच यानी कि जीवन से दोस्ती कर लेती है। मगर इन दोनों की हुई नई नई दोस्ती उससे तो बेको जेलस हो रहा था क्योंकि वो फ्यूचर से आया था और उसे पता था कि आगे क्या होने वाला है। खैर आगे यीसियोल और बेको पार्क में बैठे हुए थे। बातों बातों में बेको यीसियोल से बोलता है कि मैं तुमसे वादा करता हूँ कि कभी भी बेसबॉल नहीं छोड़ूंगा। तभी यीसियोल बोलती है तो क्या इस बॉल को तुम मुझे साइन करके दे सकते हो? बेको उसे बॉल साइन करके देता है और यीसियोल कहती है कि यादगार के लिए चलो एक फोटो लेते हैं। मगर जब वो फोटो लेते हैं तभी कैमरा की फ्लैश पड़ते ही बेको फिर से पास्ट से प्रेजेंट में पहुंच जाता है। यहाँ आने पे उसे पता चलता है कि वो अभी भी बेसबॉल के गेम से जुड़ा हुआ है, मगर एक प्लेयर की तरह नहीं बल्कि अंपायर की तरह। खैर तभी जीवन उससे मिलने के लिए आता है जो कि उसे अपनी शादी का कार्ड देने के लिए आया था, जिससे बेको को पता चलता है कि शादी एक महीना आगे बढ़ चुकी है। खैर आगे वो जीवन और यीसियोल को साथ में देख करके खुद को ही कोस रहा था कि मैं दो बार पास्ट में गया, मगर अभी भी चीजें वैसे ही हैं और शादी अभी भी हो रही है। आगे उसे ये भी पता चलता है कि पास्ट में उसकी वजह से एक प्लेयर को बॉल लग गई थी, जिस वजह से वो अब अंपायर है, क्योंकि दोबारा वो बेसबॉल खेल ही नहीं पाया उस गिल्ट की वजह से, जिस वजह से यीसियोल बहुत ज्यादा परेशान है। तो अब वो दोबारा से पास्ट में जाना चाहता है उसकी इस गलती को सुधारने के लिए। तभी उसके सामने टाइम कंडक्टर आ जाता है जो कि उससे बोलता है मगर इस बार तुम पास्ट में कैसे जाओगे, तुम तो एक बेसबॉल प्लेयर हो ही नहीं और ना ही तुम्हारे पास कोई बॉल है। खैर टाइम कंडक्टर खुद ही बेको से बोलता है चलो मैं तुम्हें एक चांस दूंगा, मगर उससे पहले तुम बॉल थ्रो करके दिखाओ। बेको अपने गिल्ट की वजह से बॉल थ्रो ही नहीं कर पाता है, मगर फिर भी टाइम कंडक्टर उससे बोलता है कि इस बार ये तुम्हारा लास्ट चांस होगा, मैं तुम्हें फ्री में ही पास्ट में जाने का मौका देता हूँ। और वो उसे टॉनिक दे देता है जिसे पी करके बेको फिर से पास्ट में ही पहुंच जाता है, मगर इस बार तो उससे हार्ट अटैक ही आने वाला था पास्ट में पहुंच करके, क्योंकि वो देखता है कि यीसियोल और जीवन एक दूसरे को किस करने जा रहे थे। वो चिल्लाता है कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, मगर तभी उसे पता चलता है कि जीवन और यीसियोल तो चायरी के प्ले में बस उसकी हेल्प कर रहे थे एक्टिंग करके। खैर आगे ये सभी दोस्त यहाँ से बाहर निकलते हैं और बेको अपने दोस्तों को एक्सक्यूज करके वहाँ से अकेला ही चला जाता है। तभी चैन वो बोलता है क्या मेरा दोस्त कभी बेसबॉल नहीं खेल पाएगा? जीवन बोलता है कि लगता तो ऐसा ही है क्योंकि इसे एक ट्रॉमा हुआ है। तभी ईसीएल गुस्से में बोलती है जीवन से, क्यों नहीं खेलेगा बेको, बेको जरूर खेलेगा। वो उसे सुना करके वहां से निकल जाती है। खैर अब आगे ईसीएल के दादाजी की एंट्री हो जाती है, जो कि बेको को बिल्कुल अपने पोते की तरह मानते हैं, जिन्हें देख करके बेको तो बिल्कुल हैरान ही रह जाता है। दादाजी बेको से बोलते हैं कि आज मुझे तेरे कोच से मिलना है, और उनकी बातों से पता चलता है कि वो भी बेसबॉल के एक प्लेयर रहे होंगे। खैर अगले सीन में दिखाया जाता है कि दादाजी तो सीधे जीवन से मिलने के लिए ही चले गए थे, जहाँ पे सारे बच्चे भी आ गए थे कि दादाजी क्या बात करेंगे। दादाजी गए तो गुस्से में थे, मगर जब वो जीवन से बात करते हैं तो उन्हें तो जीवन पसंद आ जाता है और वो ये से बोलते हैं कि देख ले तेरा फ्यूचर हस्बैंड मैंने पसंद कर लिया। ये सुन करके तो बेको को झटका ही लग जाता है कि दादाजी उसकी नाव डुबोने के लिए आए हैं क्या। और ये भी बोलती है कि दादाजी आप कैसी बातें कर रहे हैं, कोच अनकंफर्टेबल हो जाएंगे। मगर जीवन बोलता है कि नहीं, मैं तो बिल्कुल भी अनकंफर्टेबल नहीं हूँ, थैंक यू दादाजी, आपने मेरे बारे में सोचा। तब ये बोलती है कि कोच आप कैसी बातें कर रहे हैं। तब जीवन उससे बोलता है कि तुम ये सब कुछ छोड़ के मुझे ये बताओ तुम्हारी फर्स्ट किस किसके साथ हुई थी। बेको और सब लोग हैरान कि कोच कैसी बातें कर रहे हैं। मगर आगे पता चलता है कि दादाजी बेको से बोल रहे थे कि ज्यादा परेशान मत हो, ये सब कुछ मैंने जानबूझ के बोला था उस कोच के सामने, मुझे पता है तेरी फीलिंग्स के बारे में, तो आखिर तू कब ये सीओल से कन्फेस करने वाला है। बेको तो अभी भी कुछ नहीं बोल पाता। खैर दादाजी तो आगे बेको को बाहर भी लेकर के जाते हैं उसे बॉल थ्रो करवाने के लिए, उसका डर निकालने की वो पूरी कोशिश करते हैं, मगर बेको का डर अभी भी नहीं जाता है। खैर आगे ये सीओल भी उसे जबरदस्ती बाहर ले आती है कि चलो मैं बैट पकड़ती हूँ, तुम बॉल थ्रो करो। मगर बेको बोलता है कि ये सीओल मुझसे ये नहीं होगा। ये सीओल बोलती है कि तुमसे एक बार गलती हुई है, दोबारा नहीं होगी, तुम डरो मत और दोबारा बॉल फेंको। मगर बेको बोलता है कि तुम्हें क्या लगता है कि इतना आसान है। वो उसके ऊपर गुस्सा करने लगता है। ये सीओल बोलती है कि जब तक तुम बॉल नहीं डालोगे तब तक मैं यहाँ से हिलने वाली नहीं हूँ। बेको भी गुस्से में वहां से उसे छोड़ करके आ जाता है वापस। सब शाम को स्नोफॉल पड़ने लगती है। बेको को लगता है कि यीसियोल तो घर वापस चली गई होगी। वो दादाजी के पास जाता है और मालूम करता है कि यीसियोल कहाँ है। दादाजी कहते हैं वो सुबह तुझसे मिलने के लिए तो गई थी, मुझे क्या पता कि वो कहाँ है। अब ये जानते ही बेको परेशान हो जाता है और तुरंत दादाजी के साथ निकलता है यीसियोल को वापस लाने के लिए। और वो मैडम अभी भी बर्फ में बैट पकड़े हुए खड़ी थी। बेको उससे बोलता है कि ये ये क्या जिद है, वापस चलो। मगर ये बोलती है कि मेरे अंदर हिम्मत नहीं है, मगर तभी जाऊंगी जब तुम बॉल फेंकोगे। तो अब बेको को ये की जिद के आगे झुकना पड़ता है और वो हिम्मत करके बॉल फेंक देता है। खैर तभी ये खुश हो जाती है कि बेको ने आखिरकार बॉल फेंक दी, मगर वो इतनी कमजोर हो चुकी थी कि तभी बेहोश होकर के गिर जाती है। और बेको और दादाजी उसकी चिंता में उसे वापस लेकर के जाने लगते हैं, मगर तभी दादाजी की गाड़ी भी रास्ते में खराब हो जाती है। तो अब बेको यीसियोल को इतनी ठंड में अपनी पीठ पे लेकर के जाता है हॉस्पिटल। तो अब सीधे अगली सुबह का सीन दिखाया जाता है। जब यीसियोल को होश आता है तब बेको उससे माफी मांग लेता है कि उसकी वजह से उसकी तबीयत खराब हो गई।
मगर ईसीओल तो खुश थी कि बेको ने आखिरकार बॉल को थ्रो किया और बेको भी अब खुश हो जाता है क्योंकि वो उसके ट्रॉमा से बाहर आ चुका था। खैर अब अगले सीन में दोनों को पार्क में साथ में दिखाया जाता है, जहाँ पे बेको ईसीओल से बोलता है कि उस दिन तुमने उस क्वेश्चन का जवाब नहीं दिया था, आखिरकार तुम्हारी पहली किस किसके साथ हुई थी? ईसीओल गुस्से में पूछती है, क्या वाकई तुम्हें सच में कुछ नहीं पता कि मेरी पहली किस किसके साथ हुई थी? बेको बोलता है कि हाँ तभी तो पूछ रहा हूँ। ईसीओल उससे बोलती है कि तुम सच में बेवकूफ़ हो। वो उसे याद दिलाती है कि वर्ल्ड कप के टाइम पे ही तो उन दोनों की फर्स्ट किस हुई थी। तभी बेको बोलता है अरे वो किस थोड़ी ना थी, वो तो सिर्फ एक एक्सीडेंट था। तब ईसीओल गुस्से में आ जाती है और आगे जाने लगती है, मगर तभी बेको उसे खींच करके रोक लेता है और उसके बाद वो उसे किस करता है और तभी ईसीओल से बोलता है कि ये है हमारी फर्स्ट किस। मगर ईसीओल वो तो शौक में उसे थप्पड़ ही लगा देती है और कहती है ये कैसा मजाक कर रहे हो मेरे साथ, दोबारा मजाक किया तो दादाजी से कंप्लेंट कर दूंगी। वो तो भाग जाती है ये क्या करके, मगर बेको तो थप्पड़ खाने के बाद भी मुस्कुरा रहा था। खैर आगे बेको ग्रोसरी शॉप में कुछ सामान लेने के लिए जाता है, मगर वहाँ पे एक बंदा कैमरा यूज कर रहा था और फ्लैश लाइट इसकी आंख में पड़ते ही ये फिर से पास्ट से प्रेजेंट में ही पहुंच जाता है। अब इस बार इसे पता चलता है कि आज के दिन ही जीवॉन और यीसियोल की एंगेजमेंट होने वाली है। बेको बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाता है ये जान करके और वो एंगेजमेंट में नहीं जाता है, बल्कि अपना सारा गुस्सा वो ग्राउंड पे प्रैक्टिस करके उतार रहा था। और वो सोचता है कि उसने तो यीसियोल को किस भी की थी, मगर उसने उसे थप्पड़ मार दिया और इतनी बार पास्ट में जाने के बाद भी एक चीज नहीं बदली, वो थी जीवन के लिए यीसियोल की फीलिंग्स। खैर वो इसी गुस्से में था कि तभी वहाँ पे जीवन आता है और वो बोलता है बेको से कि तुम्हें एंगेजमेंट पार्टी में आना चाहिए था, तुमने यीसियोल के साथ गलत किया है। खैर गुस्सा तो बेको को बहुत आ रही थी, मगर इस समय वो सिर्फ जीवन से बोलता है कि I am sorry. तभी जीवन बोलता है कि जाओ जाकर के यीसियोल से माफी मांगो। अभी बेको जब भी वो यीसियोल के पास जाता है तब वो गया तो माफी मांगने के लिए था, मगर यीसियोल ज्यादा गुस्सा नहीं थी, वो तो उसे क्रिसमस का गिफ्ट दे देती है। अब बेको जब घर आकर के गिफ्ट देखता है तब उसे रियलाइज होता है कि आज तक हर क्रिसमस पे सिर्फ यीसियोल ही है जो उसके लिए गिफ्ट लाती थी, बेको ने कभी उसे गिफ्ट नहीं दिया और एक यीसियोल ही है फैमिली के नाम पे उसके पास जो कि उसे गिफ्ट देती है, क्योंकि उसके डैड तो जब वो बहुत छोटा था तभी मर चुके थे और उसकी माम ने कभी उसके ऊपर ध्यान नहीं दिया। खैर अब बेको फिर से परेशान होकर के कहने लगता है कि मैं पास्ट में जाकर के यीसियोल को गिफ्ट देना चाहता हूँ और तभी टाइम कंडक्टर फिर से आकर के उससे बोलता है तो क्या बोलते हो, भेज दो तुम्हें दोबारा से पास्ट में। बेको तो खुश हो जाता है टाइम कंडक्टर को देख करके और फिर से यहाँ पे सेम चीज रिपीट होती है। टाइम कंडक्टर से टॉनिक मिलते ही बेको पास्ट में दोबारा से पहुंच जाता है। अब पास्ट में आकर के बेको सोचने लगा था कि मैं क्रिसमस पे यीसियोल को क्या गिफ्ट दूं। वो अपने दोस्तों से भी पूछने लगा था, मगर उसे किसी का आइडिया भी पसंद नहीं आता है। खैर आगे बेको देखता है कि यीसियोल एक कोट को बड़े प्यार से देख रही थी। जब बेको उससे बोलता है कि तुम इसे खरीद क्यों नहीं लेती हो, मगर यीसियोल प्राइस देख करके उसे छोड़ देती है। पर बेको को पता चल गया था कि उसे यीसियोल को क्या गिफ्ट देना है। उस कोट की प्राइस बहुत ज्यादा थी, इसीलिए बेको उस दुकान वाले से बोलता है कि प्लीज इसे आप साइड रख लीजिए, मैं क्रिसमस से पहले इसे आकर के ले जाऊंगा।
अब बेको को अलग लक्ष्य मिल चुका था कि उसे वो कोट ईसीएल के लिए खरीदना है, इसीलिए एक तरफ वो दिन रात मेहनत किए जा रहा था पार्ट टाइम जॉब करके कि वो ईसीएल के लिए इसे खरीद के रहेगा, तो वहीं दूसरी तरफ ईसीएल को लगता है कि बेको उससे दूर जा रहा है और इस चीज़ का फायदा तो जीवन ने उठाया था क्योंकि इस टाइम वो ईसीएल के करीब आने लगा था। खैर आगे जीवन वो ईसीएल को बताता है कि उसका फेवरेट प्लेयर कैल्विन एक कॉन्टेस्ट रखने वाला है टीम एजेंट के लिए, तो उसे अप्लाई करना चाहिए। बेको भी बोलता है ईसीएल से कि तुम्हें अप्लाई करना चाहिए, हाँ इस समय मैं थोड़ा सा बिजी हूँ तो तुम्हारा साथ नहीं दे पाऊंगा। तो अब ईसीएल भी इस कॉन्टेस्ट में पार्ट लेने के लिए मान जाती है। तो वहीं बेको वो दिन रात मेहनत करके जैसे तैसे वो कोट खरीद ही लेता है, मगर कोट खरीदने के चक्कर में उसकी तो तबीयत ही खराब हो गई थी। और ये चीज़ जब चैनबो को पता चलती है तो उससे पता चल जाती है ईसीएल को भी कि पता नहीं बेको की तबीयत अचानक से खराब हो गई है। तो बस फिर वो अपने कॉन्टेस्ट का फॉर्म वहीं पे छोड़ करके अधूरा चली जाती है बेको को देखने के लिए। वो दवाई लेकर के बेको के घर के बाहर पहुंच जाती है और बेको से बोलती है कि तुम अंदर हो तो प्लीज अंदर ही रहना, क्योंकि आज मुझे तुमसे कुछ कहना है जो कि मैं तुम्हारे सामने नहीं बोल पाऊंगी। आज ये सील हिम्मत करके उससे अपनी फीलिंग्स कन्फेस कर देती है, मगर जब अंदर जाकर के देखती है तो वहाँ पे बेको था ही नहीं। ये सील उदास होकर रोने लगती है कि पता नहीं वो कहाँ है, मगर बेको वो तो ईसीएल के कॉन्टेस्ट वालों के पास ही गया था ईसीएल के लिए टाइम मांगने के लिए, क्योंकि उसे पहले से ही अंदाजा हो गया था कि ईसीएल ने टाइम पे फॉर्म नहीं भरा होगा। मगर इस सब चीजों से ईसीएल बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाती है और जब वो कोच को अपने सामने देखती है तो अपने आंसू नहीं रोक पाती, उसके पास जाकर के रोने लगती है। इससे तो जीवन का दिल जोरों से धड़कने लगता है और वो बोलता है ईसीएल से कि तुम रो मत, फॉर्म भरने का टाइम अभी भी है, मैं उसे सबमिट कराऊंगा, तुम जाओ जाकर के फॉर्म भरो। तो अब आगे ईसीएल जाकर के फॉर्म भरती है और उसके बाद वो जीवन को दे देती है। इधर जीवन अपनी सोच से उस फॉर्म को सबमिट करने के लिए चला जाता है, तो वहीं ईसीएल अपनी फीलिंग से लड़ते हुए बेको के ऊपर से गिव अप करने का डिसाइड करती है और वो वहीं पे सो गई थी। खैर इतने में ही बेको वहाँ पे आ जाता है। वो ईसीएल को सोता हुआ देखता है और तब उसके लिए लाया हुआ गिफ्ट उसे पहना देता है और उसके बाद उसे देखता हुआ उसके बराबर में ही सो जाता है। अब अगली सुबह ईसीएल की जब आंख खुलती है तो वो बेको को अपने बराबर में पाती है और फिर उसका दिया हुआ गिफ्ट देख करके वो बोलती है कि जब भी सोचती हूँ कि तुम्हारे ऊपर से गिव अप कर दूँ तब तुम क्यों कुछ ऐसा कर देते हो। अब ईसीएल को तो बेको सोता हुआ इतना अच्छा लग रहा था कि वो उसकी फोटो क्लिक करने लगती है और जब फोटो क्लिक होती है तो हम सबको ही पता है कि बेको फिर से प्रेजेंट में ही पहुंच जाता है। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन तो यहीं पे कंप्लीट होती है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।